एक sphere है और एक cube है, सेम मटेरियल है, सेम टोटल surface area है और इनको एक सेम इवैक्यूएटेड स्पेस में रखा गया है ना, एक एक करके रखा गया और उनको हीट किया गया था सेम टेम्परेचर पे। तो आपको बताना इनिशियल रेट ऑफ कूलिंग क्या होगा। तो देखो एक sphere है और एक cube है, ठीक है। मान लो sphere की जो रेडियस है वो आर है और इसकी साइड ए है, तो इसकी एरिया उसकी एरिया सेम है। तो पहले तुम ऐसा समझो कि जो हमारा रेट ऑफ कूलिंग होगा वो किसके प्रोपोर्शनल होगा। अगर हमारा एरिया सेम है, टेम्परेचर सेम है, तो किसके प्रोपोर्शनल होगा। तो ध्यान दो कि स्टेफेंस लॉ में एक पढ़ाया गया था फॉर्मूला कि E is directly proportional to T to the power four, जहाँ पर E होता है radiant energy, radiant energy emitted per unit area per unit time. कहने का मतलब कि Q by A into T is proportional to T का पावर फोर, या फिर ऐसे भी कह सकते हो कि D Q by D T is proportional to A T to the power four. ठीक है, चलो ये हो गया। अब एक फार्मूला और हमने पढ़ा था दैट कि Q equals to M S delta T भी होता है। ठीक है, तो इसे हम लोग ऐसे लिख सकते हैं D Q upon D T is equal to M S D theta upon D T. That means कि ये वाला और ये वाला अगर देखा जाए तो यहाँ पर D Q by D T किसके प्रोपोर्शनल है, तो ये प्रोपोर्शनल है D theta upon D T के, अगर मास सेम है और एस सेम है, अदरवाइज एस कांस्टेंट, अगर स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी कांस्टेंट है, मास नहीं तो मास यहाँ लेके चलो। तो यहाँ से D Q by D T proportional हो गया M D theta by D T के, और ए यहाँ से D Q by D T proportional हो गया ए टी का पावर फोर के। तो हम लोग बोल सकते हैं कि M D theta upon D T is proportional to A T to the power four. तो D theta upon D T is proportional to A upon M और टी का पावर फोर। तो देखो यहाँ पर हमारा जो टेम्परेचर है दोनों के लिए सेम बोला गया है, दोनों का surface area सेम बोला गया है। तो भाई यहाँ पर d theta by D T ही तो रेट ऑफ कूलिंग है, change of temperature with respect to time, ये किसके प्रोपोर्शनल आ रहा है, मास का इन्वर्स रिलेशन आ रहा है, इसी को यूज़ कर लो। तो जैसे मान लो कि इसका rate of cooling d theta upon D T for sphere upon हमें अगर निकालना है d theta by D T for cube, ये किसके प्रोपोर्शनल, ये किसके इक्वल हो जाएगा, तो ये इक्वल हो जाएगा mass of sphere into mass of cube.
समझ रहे हो? इनवर्सली प्रोपोर्शनल मास के हम लोग ले आए थे। तो ये मान लो कि sphere हो गया, ये cube हो गया equal to mass means density into volume of cube हो जाएगा ए cube और इसका भी डेंसिटी सेम है मटेरियल सेम था इंटू वॉल्यूम ऑफ़ sphere हो जाएगा four by three pi r cube मतलब देखो यहाँ पर हमारा जो आर और ए में जो रिलेशन है वो निकल गया तो काम हो जाएगा। तो आर और ए में रिलेशन कैसे आएगा? तो surface area दोनों का इक्वल है। तो जैसे cube का surface area हो जाएगा साइड सिक्स इंटू एक का area six a square is equal to इसका हो जाएगा four pi r square. That means कि ए जो है four pi r square so a जो है ए कितना आ जा रहा है? Two upon three pi into root into r. तो ये आ रहा है, इसी को रख दो ना, इसी को रख दो यहाँ पे। So S upon C becomes equal to rho rho cut गया, ए cube हो जाएगा, ए cube कितना हो जाएगा? Two two four four eight upon twenty seven pi cube का पावर में वन बाई टू, ठीक है, cube कर दिया और रूट वन बाई टू था पहले से, into divided by four by three pi r cube, और यहाँ पे आर आर cube यहाँ भी होगा, है ना, ए cube था ना, तो ये आर cube आ जाएगा, तो ये आर cube तो कैंसिल हो जाएगा। अब इसको सिंपली सॉल्व करो, देखो कितना आता, मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ। तो ये जब तुम्हारा अगर मान लो रूट के अंदर चला जाता है तो इसका स्क्वायर करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा eight upon twenty seven pi cube into four four sixteen pi square, और ये हो जाएगा तुम्हारा नाइन का पावर में वन बाई टू। तो ये तुम्हारा कितना आ रहा है, नाइन इंटू थ्री और eight into two in six और एक पाई, पाई बाई सिक्स का पावर वन बाई टू, ये आ जाएगा, ठीक है। इस तरह से करना था, बेसिक फंडा यही था, अगर ये कर लोगे तो आगे का भी काम हो जाएगा, ठीक है।